हेलो एवरीवन, आज हम Home Science का चैप्टर करेंगे, chapter number first class 12th के लिए, Nios के स्टूडेंट्स के लिए। तो आज हम पढ़ेंगे गृह, परिवार और गृह विज्ञान। तो इसके अंदर हम पढ़ेंगे सबसे पहले कि घर, जो घर होता है वो क्या होता है, घर का मतलब क्या है, उसका अर्थ क्या है। दूसरे नंबर पे हम पढ़ेंगे परिवार, जहां हमारा जो पहला एनवायरनमेंट होता है, हमारी जो फर्स्ट सोशलाइजेशन होता है वो हमारी Family होती है। Family के अंदर क्या-क्या चीज़ें होती हैं, कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स होती हैं, क्या-क्या, अ, जो व्यवस्था होती है वो होती है, उसके बारे में हम जानेंगे आज। और थर्ड, गृह विज्ञान, जो हमारा सब्जेक्ट ही है कि उसका मतलब क्या है और वो क्यों हमारे, हमा-, हमारे पास एक एज अ सब्जेक्ट यूज़ कर रहे हैं। तो सबसे पहले है ऑब्जेक्टिव, Home Science के ऑब्जेक्टिव, जो हम ये चैप्टर पढ़ रहे हैं, गृह, परिवार और गृह विज्ञान, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, मैं ये चैप्टर क्यों पढ़ा रही हूँ या आप लोग वो चैप्टर क्यों पढ़ रहे हो। तो सबसे पहले हमारे पास आता है उद्देश्य, यानी कि ऑब्जेक्टिव। किसी भी चीज़ को करने का उद्देश्य क्या होता है, तो हम सबसे पहले जानेंगे उद्देश्य। तो हमारा पहला उद्देश्य है डिफाइन Home Science, अ, एक minute, define home, Family and Home Science. सबसे पहले हम डिफाइन करेंगे, यानी कि परिभाषित करेंगे। परिभाषा जानेंगे हम सबसे पहले कि होम, Family और Home Science, इसकी परिभाषा क्या होती है, इसका मतलब क्या है। जब तक हम किसी चीज़ का मतलब नहीं समझ पाएंगे उसके पूरे कॉन्सेप्ट को कैसे जान पाएंगे। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि इन तीनों, ये तीन जो वर्ड्स हमारे सामने, जो चैप्टर का नाम है हमारे, उसका मतलब क्या होता है। सेकंड जानेंगे एम्स, क्या एम्स क्या है, हम क्यों पढ़ रहे हैं इसको, हमारा लक्ष्य क्या है, गोल क्या है ये करने का। सेकंड है इंपॉर्टेंस, इंपॉर्टेंस मतलब महत्व, कि क्या महत्व है Home Science को एज अ सब्जेक्ट बनाने के लिए। एंड मिसकंसेप्शंस, कौन-कौन सी ऐसी भ्रांतियां हैं जो लोगों ने फैला रखी है, जो लोग Home Science के बारे में कहते हैं कि नहीं ये तो एक एडिशनल सब्जेक्ट होना चाहिए या फिर इसे नहीं पढ़ना चाहिए, ये ऐसा सब्जेक्ट है जो घर में नॉलेज मिल जाती है तो इसको एज अ सब्जेक्ट क्यों यूज़ किया जाए। तो कौन-कौन सी ऐसी भ्रांतियां हैं, भ्रांतियां मतलब जो लोगों ने अफवाहें फैलाई हैं। कौन-कौन सी ऐसी भ्रांतियां हैं जिनके, जिनको लोग कहते हैं कि ये, ये जो, ये जो सब्जेक्ट है ये सब्जेक्ट नहीं होना चाहिए ऐसा, क्योंकि ये चीज़ें उन्हें घर में ये चीज़ें नॉलेज मिल जाती है। तो हम जानेंगे कि इसे एज अ सब्जेक्ट क्यों रखा गया। आइए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास Home Science. अब सबसे पहले जब हमने ये वर्ड सुना तो सबसे पहले हमारे माइंड में ये आता है कि इसका मतलब क्या है। तो होम, जो होम वर्ड है इससे तो आप सभी समझ रहे हैं कि होम का मतलब क्या है, घर, जहाँ पे हम सभी रहते हैं। वो एक सुरक्षित, अ, स्थान जहां हम अपने आप को अच्छा फील करते हैं। कई बार आपने देखा होगा कि हम कभी भी कहीं घूमने जाते हैं या फिर नाना नानी घर या मामा मामी के घर, किसी भी रिलेटिव्स के घर जाते हैं तो हम बिल्कुल भी कंफर्टेबल फील नहीं करते, क्योंकि हमें जो हमारा, प्लेजर है वो हमें हमारे घर पे मिलता है। हम कहते हैं हमेशा आके कि चलो भाई घर आ गए, घर आके सुकून मिला। तो होम जो है शेल्टर, जो हमें एक सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है, हमें अच्छा फील कराता है। होम जहाँ हम रहते हैं, जो हमारा परिवेश है, जहाँ हम रहते हैं, बड़े होते हैं, खेलते कूदते हैं, जितने भी हमारे स्टेजेस होती है हमारी एज की, वो सारी हम वहाँ देखते हैं। Place of residence where we the family lives, जहाँ हम अपने परिवार के साथ हंसी खुशी रहते हैं। नेक्स्ट है हमारा वर्ड साइंस। होम का मतलब आप समझ गए। अब साइंस, साइंस जो वर्ड है वो हमने सुना है जब हमारा, जब हम सिक्स क्लास में जाते हैं तो सब्जेक्ट आता है साइंस, क्योंकि फर्स्ट टू फिफ्थ तक तो हमने ईवीएस पढ़ा है, उसके बाद हमारा सब्जेक्ट आता है साइंस। तो जो साइंस है हमने तब वो वर्ड वहां सुना है। यहाँ पे Home Science का मतलब, साइंस का मतलब है किसी भी फैक्ट आधारित बातों करना, यूं ही कोई उड़ती हुई बातें नहीं कह देना। कई बार हम कहते हैं ना, कई बार हम कहते हैं कोई भी बात कि ये तो मैं, ये बात है ऐसी, तो हम कहते हैं कि क्या फैक्ट है उसका, सच्चाई क्या है उस बात में। तो Home Science हमें हर बात की सच्चाई देता है कि ये अगर बात है तो ऐसा क्यों है, इसके पीछे लॉजिक क्या है, फैक्ट क्या है, लॉ क्या है। तो Home Science में जो साइंस वाला पार्ट है वो हमें बताता है बेस्ड ऑन फैक्ट्स कि फैक्ट्स क्या है, प्रिंसिपल, सिद्धांत क्या है, एंड लॉ, किस लॉ से आप ये बात कह रहे हैं। तो जो Home Science है हमें सारे प्रूफ्स देता है। नेक्स्ट है हमारा एम। एम्स या लक्ष्य। लक्ष्य क्या है हमारा ये करने का, क्यों हम ये देख रहे हैं, क्यों हम ये पढ़ रहे हैं। सबसे पहले है हमारा करियर। देखिए हम सभी जानते हैं जो हमारा करियर है, हमारा व्यवसाय है, वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, लेकिन जो हमें करना है आगे, हमें लाइफ में क्या बनना है, क्या अचीव करना है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है करियर, कि हम क्या करियर चुनें। तो जो Home Science है वो हमें ये मौका देती है कि हम ये सोच सके, अपनी बुद्धि का इस्तेमाल कर सके कि हमें कौन से वे में जाना है जो हमारे लिए बेनिफिट हो, जो हमें अच्छा लगे और वो हम अच्छे से उसको कर सकें। नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारा एम है वोकेशन, यानी कि व्यवसाय। हम कौन सा ऐसा व्यवसाय चुने जो जिसके लिए हम कंफर्टेबल हों, जिसके लिए हमारे में उसमें योग्यता हो वो चीज़ करने की। तो Home Science हमें ये प्रोवाइड करेगा, हमें ये समझाएगा, बताएगा कि कौन सा व्यवसाय है। एक गाइडेंस हमें प्रोवाइड की जाएगी टीचर के माध्यम से कि हमें क्या चीज़ करनी है, क्या चीज़ नहीं करनी, क्या सही है और क्या गलत, उसमें हमें डिफरेंस बताएगा। नेक्स्ट है हमारा वेज एम्प्लॉयमेंट, यानी कि वेतन रोजगार। अब वेतन से आप सभी समझ गए होंगे, वेतन मतलब कि किसी ने कोई काम किया, उसको हर महीने उसके काम के हिसाब से वेतन दिया जाता है। तो इसके अंदर वेतन रोजगार में क्या होता है कि कोई भी व्यक्ति किसी दूसरे के पास काम कर रहा है और वो अपनी सेवाएं उसको देता है और उसके बदले में उसे क्या मिलता है, पैसा। उसके बदले में इसे मिलता है पैसा। तो ये उसको अपनी देगा, सेवाएं प्रोवाइड करेगा और उसके बदले में उसे मिलेगा पैसा।
नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा सेल्फ एम्प्लॉयमेंट। अब सेल्फ एम्प्लॉयमेंट से ही समझ आ रहा है स्वरोजगार, यानी कि खुद का रोजगार, ऐसा काम जो हम स्वयं करेंगे, स्वरोजगार, जिसको काम के लिए हम खुद ही सारा इन्वेस्टमेंट करेंगे और सारी चीज़ हम करेंगे। तो जैसे कि आपने एग्जांपल देखा, ये पर्सन है, इसने इसको, इसने सोचा कि मैं टेलर का काम करता हूँ, तो इसने मशीन ली, सब कुछ चीज़ें अरेंज करी और इसने शॉप ओपन कर ली। तो इसका खुद का काम है ये, स्वरोजगार, अपने आप इसने खोला, अपने आप सारी चीज़ें मैनेज करी। नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारा भ्रांतियाँ, कि कौन कौन से मिसकंसेप्शंस हैं Home Science को लेकर। जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में ही कहा, आप लोगों को बताया कि ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनके लिए भ्रांतियां बन जाती हैं कि ये चीज़ गलत है या सही है। अब जैसे कि ये बना हुआ है कि लड़कियां नहीं पढ़ सकती, बहुत पुराने ज़माने से बना हुआ है कि ये जो चीज़ें हैं ये स्टीरियोटाइप्स हैं कि बहुत पुरानी चीज़ें जो आगे चलती आ रही हैं, तो लेकिन क्यों भ्रांतियां हैं, सारी चीज़ें गलत हैं। तो हम Home Science में जानेंगे कौन कौन सी भ्रांतियाँ और वो किस तरह से गलत भी हैं। फर्स्ट है हमारा Home Science only teach cooking. जो Home Science है वो सिर्फ क्या करती है, हमें कुकिंग करना सिखाती है। क्या करना? कुकिंग, यानी कि खाना बनाना, खाना पकाना सिखाती है Home Science. हाँ, ये बात ठीक है कि Home Science बताती है हमें खाना बनाना, लेकिन वही Home Science हमें समझाती है कि एक खाने को किस तरह से अलग-अलग तरीके से बनाया जाए, एक सब्जी को हम कैसे अलग-अलग वैरायटीज़ में यूज़ कर सकते हैं, अलग-अलग चीज़ों में यूज़ कर सकते हैं, साथ में अलग-अलग तरीके से बनाना, और ये भी कि हमें कैसे सर्व करना है। ये Home Science हमें सिखाती है कि किस तरह से हम डिज़ाइन से सर्व करें, कौन सी चीज़ कहाँ रखें कि लोगों को इफेक्टिव लगे, तो ये भी सिखाती है हमें Home Science. साथ में है स्टिचिंग, कि स्टिचिंग कैसे की जाए। ठीक है, स्टिचिंग जो है नॉर्मली सबको आती है, लेकिन हम बात करते हैं कि प्रॉपर तरीके से, सफाई से, क्योंकि हर, हर काम में सफाई होना बहुत ज़रूरी है। तो स्टिचिंग में हमें समझ आता है कि किस तरह से किसी काम को अच्छे तरीके से किया जाए। नेक्स्ट है हमारा होम डेकोरेशन। अब जो होम डेकोरेशन वर्ड है ये हम लोगों के लिए बिल्कुल भी नया नहीं है, क्योंकि हम बचपन से ही देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं कि घर साफ कर लो, दिवाली आ गई, सब कुछ चीज़ें मैनेज करो। तो होम डेकोरेशन जो है Home Science हमें समझाती है कि किस तरह से हम अपने घर को इफेक्टिव बना सकते हैं, सुंदर बना सकते हैं, ताकि लोग उसे देखें और उसकी तारीफ करें। तो Home Science से हम सीखते हैं कि किसी भी घर को किस तरह से सुंदर बनाना है, क्या क्या चीज़ें का, देखो ये फोटो देखो कितनी सही तरीके से सारी चीज़ें अरेंज कर रखी हैं। अगर वही ये सब एक लाइन में लगा देते तो वो बुरी लगती। तो Home Science सिखाता है हमें कि क्या चीज़ प्रॉपर तरीके से करनी है। नेक्स्ट है हमारा ये चाइल्ड केयर।
चाइल्ड केयर वर्ड से समझ आ रहा है, चाइल्ड मतलब बच्चे की केयर, बच्चे की देखभाल किस तरह से की जाए, Home Science के थ्रू हम जानते हैं। क्यों जानते हैं? क्योंकि अब तुम सोचोगे कि Home Science है, ये तो हमारा सब्जेक्ट है, तो बच्चों से क्यों रिलेट कर रहे हैं? Home Science में इसलिए बच्चों से रिलेट, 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 रिलेट कर रहे हैं क्योंकि Home Science में काफ़ी सारी स्टेजेस होती हैं कि बच्चे का zero to two infancy level हुआ, फिर थ्री टू इलेवन चाइल्डहुड आया, उसके बाद किशोर अवस्था आई, फिर वृद्धावस्था आई। ये सारी जो अवस्थाएं हैं इन सभी चीज़ों के बारे में बताता है। तो बच्चा जब ज़ीरो टू टू होता है इन्फेंसी लेवल में, तब पेरेंट्स को ये समझ आता है कि कैसे उसकी केयर करे, क्या उसको नीड है, इसलिए हम Home Science पढ़ते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारे भ्रांति मिसकॉन्सेप्शन ये है, Home Science is meant for girl because they have to manage the home. मतलब कि Home Science जो है वो सिर्फ लड़कियों के लिए होती है और लड़कियों के लिए होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि लड़कियों को बाद में जब उनकी शादी हो जाएगी तो वो दूसरे घर जाएंगी, तो लड़कियों को सारी चीज़ें लड़कियों को मैनेज करनी है, इसलिए सिर्फ लड़कियों को सिखाई जानी चाहिए Home Science. लेकिन ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि अब जो, अब जब हम नई जनरेशन देख रहे हैं वहाँ पे बॉय और गर्ल दोनों मिलके घर का भी सारा काम करते हैं। तो क्या है, ये एक मिसकंसेप्शन है, गलत बात है कि सिर्फ लड़कियां ही सीखेंगी होम मैनेज करना, ये दोनों सीखते हैं, बॉय और गर्ल दोनों। और ये जो सब्जेक्ट है वो दोनों के लिए कंपलसरी भी होना चाहिए, गर्ल के लिए भी और बॉय के लिए भी। नेक्स्ट है हमारा why study Home Science. Home Science क्यों, क्यों पढ़े हम Home Science, क्या जरूरत है Home Science पढ़ने की? When girl can learn ho-, can g-, uh, when girl can learn home making skill for their mother. क्या ज़रूरत है Home Science पढ़ने की या सीखने की जब एक लड़की के पास उसकी माँ है, जब उसकी माँ उसे सब कुछ सिखा रही है, तो क्या ज़रूरत है एक नया सब्जेक्ट पढ़ने की? तो जो एक माँ है वो अपने बच्चे को सब कुछ सिखा लेगी, लेकिन हमने शुरू में ही पढ़ा था साइंस का मतलब है फैक्ट, लॉ। माँ फैक्ट नहीं दे पाएगी, या फिर कई माँ दे भी लेंगी लेकिन सारी जो मदर्स होती है वो फैक्ट तो नहीं दे पाएंगी। अब एक बच्ची, मैं आपको एग्जांपल देती हूँ कि एक बच्ची ने अपनी माँ से पूछा कि माँ जो आप अचार बना रहे हो इस अचार में आपने तेल क्यों डाला है? तो उसकी माँ ने सीधा जवाब दिया उसे कि बेटा जो तेल है वो अचार को खराब होने से बचाएगा। ठीक है, उसकी माँ, बच्चे ने पूछा कि क्यों तेल क्यों बचाएगा, कोई और चीज़ भी हो सकती है। तो उसकी माँ ने बोला नहीं नहीं नहीं, सिर्फ तेल होता है। अब उसकी माँ ने उसे फैक्ट नहीं दिया, उसे बताया नहीं कि क्यों तेल ही क्यों डाल रहे हैं। तो Home Science हमें ये बताएगा कि तेल ही क्यों, तेल ही क्यों, इसलिए क्योंकि अचार, आम का अचार या नींबू का अचार जो भी है वो हवा के संपर्क से आने के बाद खराब हो जाता है और तेल जो है वो उसकी सुरक्षा करता है, इसलिए तेल उसमें डाला जाता है। तो ये अगर कॉन्सेप्ट माँ को पता होगा तो वो अपने बच्चे को बता पाएगी। नेक्स्ट, नेक्स्ट है home science not offer attractive job opportunities. अब ये तो बिल्कुल ही गलत है, ये तो बहुत ज़्यादा गलत हो गया कि Home Science हमें जॉब अपॉर्चुनिटीज़ देती नहीं देती, बल्कि Home Science में सीरियसली बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं। जो भी स्टूडेंट है, जो भी आगे अपना करियर बनाना चाहता है इन चीज़ों में, वो बहुत आगे जा सकता है अगर वो अच्छे तरीके से इसमें जितने भी कॉन्सेप्ट होते हैं, एरियाज होते हैं, उन पर अगर वो विचार करेगा, उसके लिए जो उसकी हॉबीज़ स्किल्स हैं उसको वो आगे डेवलप कर सकता है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। And the end of the video, always write in your own diary. हमेशा अपनी डायरी में लिखें और कुछ ऐसा लिखें कि आपकी डायरी दुनिया में लोगों तक पहुंचे और वो पढ़ पाएं आपके सक्सेस की खुद की लिखी हुई स्टोरी। Thank you.